Formula, formula, formula. कुछ लोग मैथ्स का मतलब फार्मूला ही समझते हैं। आज मैं बताना चाहता हूं कि फार्मूले का अपना इंपॉर्टेंस है, फार्मूले को याद भी किया जा सकता है और फार्मूले के बिना आप कॉम्पिटिटिव एग्जाम पास भी कर सकते हैं। अब मैं एक एक करके इस वीडियो में इस पर चर्चा करूंगा। कुछ लोग मानते हैं कि मैथमेटिक्स मतलब फार्मूला, फार्मूले का इतना बड़ा अंबार, और वो फार्मूला रटते जाते हैं, रटते जाते हैं, रटते जाते हैं। फार्मूले का महत्व है, बताऊंगा क्या महत्व है, क्या इंपॉर्टेंस है, लेकिन फार्मूले से मैथ्स नहीं पढ़े जाते। अगर एक चैप्टर आप लेते हैं तो उसमें कई बुक्स ऐसे हैं जिसमें 100 से ज़्यादा फार्मूला है, जैसे average, problems based on ages, उम्र आधारित प्रश्न, इसमें भी 50 फार्मूला लिखा हुआ है। हर कंडीशन के लिए एक फार्मूला। आप फार्मूला याद कर लेंगे? कितने फार्मूला याद कर लेंगे? कौन सा फार्मूला कब यूज होता है कैसे पता चलेगा? इतने सारे वेरिएबल्स रहेंगे कि समझ में नहीं आएगा, N one, N one, T one, M one, क्या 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 क्या, परेशान हो जाएंगे। ऐसे फॉर्मूले का कोई काम नहीं है। मैं फॉर्मूले के अगेंस्ट में नहीं बोल रहा हूं, ये बात आप साफ समझ लीजिए। कुछ फार्मूला बेसिक हैं, पर उसको फार्मूला नहीं मानना है, उसको रिजल्ट्स मानने हैं। उसको इस तरह से पढ़ना है कि वो कब दिमाग में आ गया पता तक न चला। आप जैसे अपना नाम कभी नहीं भूल सकते, क्या आपने आपने अपना नाम रटा था? अपने पेरेंट्स का नाम रटा था? अपने भाई बहन का नाम रटा था? इतने सारे नाम एकदम जुबां पर कैसे होते हैं? क्या आपने रटा था? वैसे ही फॉर्मूले को इस तरह से लिया जाता है कि वो कब आपका दोस्त बन जाता है पता ही नहीं चलता। और, और फॉर्मूले को आप हैंडल करते हैं। अगर फॉर्मूले की लिस्ट लंबी हो जाए तो आप उसको हैंडल नहीं करेंगे, फॉर्मूला आपको हैंडल करेगा। मैं कहता हूं कि पूरे मैथमेटिक्स में 25 से ज़्यादा चैप्टर है, 25 से ज़्यादा चैप्टर्स होंगे कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए, पर मेरी नज़र में 25 फार्मूला भी नहीं है। वो फार्मूला जो बहुत इंपॉर्टेंट है, बेसिक है, लेना है, कब ले लिए पता भी नहीं चला, वो हमेशा याद रहता है, उसको याद रखने की जरूरत नहीं पड़ती। फॉर्मूले का फॉर्मेशन जानते हैं, ज़्यादातर फॉर्मूले के केस में ऐसा होता है। इसलिए जो कुछ बेसिक फार्मूला है वो जरूर लेना है, लेकिन क्वेश्चन के हर फॉर्मेट के लिए एक नया फार्मूला नहीं। सच ये है कि कॉन्सेप्ट मूल है। ये कई लोग सोचते हैं कि फॉर्मूले से क्वेश्चन जल्दी बनता है और कॉन्सेप्ट से देरी से बनता है। नहीं, फॉर्मूला एलोपैथिक दवा है और कॉन्सेप्ट होम्योपैथिक दवा है। ये बोलने से बहुत सारे लोग खुश हो जाएंगे कि वाह, एलोपैथिक तो तुरंत असर करता है और होम्योपैथिक तो तुरंत असर नहीं करता। जी नहीं, किसने कह दिया?
एलोपैथिक दवा के बारे में भी कहा जाता है कि अभी तो टैबलेट खाए हैं, बच्चों को बोलते हैं ना, अभी तो बस खाए हो जी, थोड़ा रुको, अंदर जाने दो, दवा को गलने दो, थोड़ा प्रभाव दिखाएगा, 15-20 मिनट तो रुको, बोलते हैं ना बच्चे को, 15-20 मिनट रुको, एलोपैथिक दवा। और होम्योपैथिक क्या होता है जानते हैं? होम्योपैथिक दवा यदि सूट करनी है तो जस्ट उसका लिक्विड, छोटे-छोटे दाने आप जीभ में ऐसे डालते हैं और क्षण भर में आपको या तो गुड फीलिंग होने लगता है या बैड फीलिंग। अगर दवा सूट कर रही है तो अंदर से तुरंत अच्छी भावना आने लगेगी, गुड फीलिंग आने लगेगा, और यदि वो सूट नहीं कर रही है तो बैड फीलिंग भी आने लगेगा। इतनी जल्दी असर पड़ेगा कि एलोपैथिक दवा में आप सोच तक नहीं सकते, जिससे जैसा कि होम्योपैथिक में होता है। वैसे ही फॉर्मूला याद रखना मुश्किल, डिफरेंट कंडीशंस में इस्तेमाल करना मुश्किल, और सबको जान जाए कि ये फॉर्मूला मुझे याद भी है और इस कंडीशन में ये फॉर्मूला लागू होता भी है बाय चांस, तो फॉर्मूले को लिखना पड़ेगा, वेरिएबल्स का वैल्यू पुट करना पड़ेगा, सॉल्व करना पड़ेगा, तो आंसर आएगा ना। और कंसेप्ट, कंसेप्ट तो क्वेश्चन पढ़ा ना, तो पढ़ते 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 उसका कंसेप्ट आ गया, बन भी गया, आंसर भी हो गया। ऐसा भी होता है, या थोड़ा रफ वर्क करते हैं। मैं क्या कहना चाहता हूं, मैं किसी के पक्ष या विपक्ष में चर्चा नहीं करने जा रहा, मैं सिर्फ ये चाहता हूं कि फॉर्मूला नाम से डरे नहीं। फॉर्मूले और कॉन्सेप्ट का एक प्रॉपर कॉम्बिनेशन है, उस कॉम्बिनेशन को लेकर के चलें। न फॉर्मूले का विरोध करते हैं और न ही उसका समर्थन करते हैं। जहां फॉर्मूले की जितनी जरूरत है हम जरूर लेंगे, लेकिन फॉर्मूला फॉर्मूला नहीं करेंगे। ऐसा नहीं कि फॉर्मूला रटना पड़ेगा और हम भूल जाएंगे तो मैथ्स नहीं बनेगा, ऐसा नहीं। इसीलिए फॉर्मूला के इस फॉर्मेट को त्याग दीजिए, छोड़ दीजिए। इंपॉर्टेंट फॉर्मूला याद नहीं किया जाता, वो कब याद हो जाता है पता तक नहीं चलता। दरअसल हम कॉन्सेप्ट पर कंसंट्रेट करते हैं। मेरी नज़र में प्रॉब्लम्स बेस्ट तो नेजेस, इस पर तो कोई फॉर्मूला ही नहीं है। औसत, एवरेज, जितना बड़ा डंडा उतना बड़ा गड्ढा। डंडे को तोड़ के गड्ढे में डाल दीजिए, लेवल, दैट इज एवरेज। काहे का फॉर्मूला, जबकि कई बुक्स में 100 से ज्यादा फॉर्मूला दिए हुए हैं एवरेज पर, और मेरी नज़र में तो कोई फॉर्मूला ही नहीं है।
कंपाउंड इंटरेस्ट, लाइन मेथड, सब कुछ दिखता है। काहे का फॉर्मूला? फॉर्मूला है, ले सकते हैं, लेते भी हैं, नहीं भी ले सकते हैं। क्वेश्चंस कुछ इस तरह से होते हैं कि आपको कंसेप्ट का इस्तेमाल करना पड़ता है और पूरे सीन में कहीं किसी जगह पर एक पार्ट में फॉर्मूले का इस्तेमाल होता है। तो बोलिए क्वेश्चन कॉन्सेप्ट से बना कि फॉर्मूले से बना? फॉर्मूला नहीं भी रहता तो चल जाता, लेकिन कॉन्सेप्ट अगर नहीं समझते तो फॉर्मूले से कुछ नहीं होता, क्योंकि उसके कई पार्ट्स हैं, कई स्टेजेस हैं क्वेश्चन के। तो मैं ये कहता हूं कि मैथमेटिक्स को टेक इट इजी, डरने की जरूरत नहीं है। मैथ्स क्या कुछ भी, अगर डर लगा इसका मतलब ये हुआ कि आपने सही रास्ता नहीं अपनाया। सही रास्ते पर चलने पर कभी डर नहीं लगता। यही बात मैथ्स के लिए भी लागू होता है। अगर फॉर्मूला हो या कॉन्सेप्ट, कुछ भी पढ़ रहे हो, अगर आपको समझने में दिक्कत हो रही है तो ये तो समझ में आती है बात, लेकिन डर लग रहा है तो इसका मतलब आपका रास्ता सही नहीं है। तो बी कॉन्फिडेंट, कॉन्सेप्ट पर कंसंट्रेट कीजिए। इंपॉर्टेंट फॉर्मूले की अवहेलना करने की जरूरत नहीं है, लेकिन कॉन्सेप्ट मूल है, इसका प्रॉपर कॉम्बिनेशन लेकर के चलना है। Okay, all the best, bye.